नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कल के दिन जो market करेक्शन लेने वाला है उसमें मैं कौन सी कौन से जो शेयर है वो बाय करने वाला हूँ। तो मुझे जो सबसे ज़्यादा जो ट्रस्ट है वो इन्हीं शेयर पे है। मैं पाँच शेयर के बारे में बात करूँगा जिनका फ्यूचर जो ब्राइट है। तो आप इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका जो सबसे ज़्यादा ट्रस्ट है कौन से बिजनेस पे है, कौन से शेयर पे है, कौन सी कंपनी पे है, उसके ऊपर जो है आप थोड़ा सा ज़्यादा जो है फोकस कर सकते हैं और उनमें जो है इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो मैं लेकर के चलता हूँ कल के दिन जो है मैं कौन से शेयर जो है बाय करने वाला हूँ उनकी तरफ। पहला जो शेयर है दोस्तों वो मुझे पसंद है डी मार्ट। सबसे ज़्यादा जो पसंद है वो डी मार्ट है, क्योंकि इसके जो स्टोर जो है रिटेल सेक्टर के वो दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं अलग-अलग स्टेट में, ठीक है। और मुझे लगता है आने वाले टाइम में हर सिटी में जो है डी मार्ट डी मार्ट के स्टोर होने वाले हैं। तो मुझे इसी के अकॉर्डिंग मुझे लगता है फ्यूचर इस कंपनी का ब्राइट है। और इस कंपनी की अगर बात करें लिस्टिंग की तो 2017 में जो है छः सौ सोलह रुपये के आसपास लिस्टिंग हुई थी और आज ये स्टॉक जो है चार हज़ार चार सौ रुपये के आसपास आ चुका है। तो अगर इसमें जो है करेक्शन होता है अच्छा खासा तो मैं इस शेयर को उठाने की कोशिश करूँगा। इसका जो फ्यूचर है वो काफ़ी अच्छा लगा मुझे, क्योंकि इसके जो रिटेल सेक्टर के जो बिज़नेस है इनके स्टोर में जाके आप छोटी सी छोटी चीज़ से लेकर बड़े से बड़ा प्रोडक्ट जो है ले सकते हो इनके स्टोर से। तो ये जो कंपनी है आने वाले टाइम में मल्टी बैगर बनने वाली है। और यदि बात करें ये जो कंपनी पिछले यदि रिकॉर्ड की बात करें तो थर्टी परसेंट से ज़्यादा की compounding के साथ जो है इसने पैसों को ग्रोथ किया है, ठीक है। और यदि बात करें लगभग जो है पाँच सालों में इस कंपनी ने जो है 600 परसेंट की रिटर्न दी है, मतलब कि हर साल जो है 100 परसेंट से ज़्यादा की रिटर्न इस कंपनी ने बना करके दी है। अगली कंपनी की अगर बात करें तो अगली जो कंपनी है वो रिलैक्सो फुटवेयर। इस कंपनी की अगर बात करें इस शेयर ने कोई भी तेज़ी नहीं दिखाई है। market में अच्छी खासी जो है तेज़ी आ चुकी है, लेकिन इस कंपनी ने जो है कोई भी तेज़ी नहीं दिखाई है और इसका जो है एक ही जोन में जो है शेयर प्राइस चल रहा है, ठीक है। इस कंपनी की अगर बात करें तो अभी फ़िलहाल जो है साइलेंट मोड पे है, लेकिन जब भागेगा ना शेयर तो किसी को हाथ नहीं आने वाला, ठीक है। तो नौ सौ अट्ठासी रुपये के आसपास जो है ये शेयर चल रहा है। इस कंपनी की अगर बात करें लॉन्ग टाइम के रिटर्न की तो वो मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। मैक्सिमम टाइम में इस कंपनी ने जो है छः हज़ार आठ सौ परसेंट की रिटर्न लगभग सिक्सटी एट गुना तक पैसों को किया है। यदि करेक्शन की बात करें कितना करेक्शन जो है इसमें देखने को मिल रहा है तो वो मैं लेकर के चलता हूँ। ये शेयर लगभग 1400 के आसपास गया था मैक्सिमम टाइम में, ठीक है। तब से लेकर के अभी तक की अगर बात करें तो 30 परसेंट के आसपास का करेक्शन इसमें देखने को मिला है। और कल के दिन अगर और भी ज़्यादा करेक्शन में ये शेयर मिलता है तो मैं इसमें अच्छी खासी क्वांटिटी उठाऊंगा, ठीक है। तो आप इसके तरफ भी थोड़ा सा फोकस कर सकते हो। रिलैक्सो फुटवेयर अच्छा खासा शेयर है। और अगर ये जो है मैं बता दूं इसमें जो है शूज़ के जो ब्रांड है वो अच्छे देखने को नहीं मिल रहे, लेकिन अगर आने वाले टाइम में शूज़ के ब्रांड भी अच्छे देखने को मिलते हैं, ठीक है, तो अच्छे खासे जो है यहाँ पे प्रॉफिट भी ग्रो होंगे, ठीक है। और मल्टी बैगर ये शेयर जो है बनने वाला है।
यदि बात करें नेक्स्ट कंपनी की, अगली जो कंपनी है वो है लार्सन टर्बो इन्फोटेक। ये जो कंपनी है लगभग 8000 के आसपास चली गई थी मैक्सिमम टाइम की अगर बात करें, ठीक है। और फिलहाल जो ये कंपनी 4600 के आसपास चल रही है, 40% के आसपास का जो है गिरावट है, करेक्शन है अच्छा खासा। तो आने वाले टाइम में मैं इस कंपनी में भी जो है इन्वेस्ट करने वाला हूँ अच्छा खासा, क्योंकि मुझे लगता है इसका जो आईटी सेक्टर का बिजनेस है अच्छा खासा पैसा बनाने वाला है, ठीक है। अगली कंपनी की अगर बात करें तो अगली कंपनी है टाइटन कंपनी लिमिटेड। इस कंपनी का जो गोल्ड का बिजनेस है गजब का है और एवरग्रीन बिजनेस है, ठीक है। ना के बराबर ही कंपटीटर मानिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो ट्रस्ट है वो टाइटन कंपनी लिमिटेड के ऊपर है। मैक्सिमम की अगर बात करें तो लगभग सिक्सटी थाउजेंड परसेंट के रिटर्न इस कंपनी ने बना करके दिए हैं और ऑल टाइम जो है ये करीब करीब गया था। मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ कि ऑल टाइम कितना गया था। ये शेयर लगभग गया था दो हज़ार सात सौ के करीब ऑल टाइम हाई पे, और अभी जो है दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस सौ रुपये के आसपास आ चुका है। गिरावट भी अच्छी हुई थी, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इसके बावजूद खुद ने, इसने खुद को संभाल लिया, ठीक है। और यदि बात करें करेक्शन कितना हुआ तो लगभग थर्टी परसेंट के आसपास का करेक्शन देखने को मिला था, और आने वाले टाइम में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट इसमें भी कीजिएगा आप। नेक्स्ट शेयर की अगर बात करें तो अगला जो लास्ट शेयर है वो है राज रतन ग्लोबल वायर। इस कंपनी की अगर बात करें, ये कंपनी स्टील वायर और आयरन वायर बनाती है जो कि टायर्स में यूज़ होती है। इस कंपनी की जो है 50 प्लस जो है कंपनियां क्लाइंट है, जो है पार्टनर है, मतलब कि इस कंपनी से वायर वो परचेज करती है और टायर में डाल के आगे market में सेल करती है। तो मुझे लगता है इस कंपनी से अच्छा खासा प्रॉफिट आप बना पाओगे लॉन्ग टर्म में, ठीक है। इस कंपनी के मैक्सिमम की अगर बात करें तो इस कंपनी ने लिस्टिंग जो हुई थी 2020 के आसपास हुई थी, तब से लेकर अभी तक ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के आसपास लगभग ट्वेंटी नाइन टाइम्स जो है पैसों को किया है। तो कंपनी काफ़ी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है और अगर अच्छा करेक्शन आता है इसमें अच्छा खासा मैं अमाउंट इन्वेस्टमेंट करूँगा। तो कैसा लगा वीडियो बताइएगा, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.